ट्रेनों के बारे में जानकारी चाहिए तो फ़ोन करें रेलवे के इस हेल्पलाइन नंबर पर। चौदह दिन में आए हैं दो लाख कॉल। महामारी के चलते देश भर में लॉकडाउन जारी है। कयास लगाए जा रहे हैं कि लॉकडाउन की समय सीमा को बढ़ाया जा सकता है। ऐसे में ट्रेनों के परिचालन को आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो रेलवे की हेल्पलाइन नंबर पर 24 घंटे फ़ोन करके आप जानकारी ले सकते हैं। आपको बता दें कि पिछले 14 दिनों में रेलवे के हेल्पलाइन नंबर पर लगभग दो लाख से भी ज़्यादा कॉल आ चुके हैं। ट्रेन से संबंधित जानकारी के लिए यहां आप कॉल कर सकते हैं। ट्रेनों के परिचालन को लेकर लोग फ़ोन करके जानकारी भी हासिल कर रहे हैं। लोगों की बेचैनी बढ़ती जा रही है कि सरकार की ओर से ट्रेनों के दोबारा परिचालन को कब शुरू किया जाएगा। कई लोग ऐसे हैं जो देश के अलग अलग जगहों पर फंसे हैं और अपने घर वापसी करना चाहते हैं। ऐसे में रेलवे के हेल्पलाइन नंबर पर रोजाना हजारों कॉल्स आ रहे हैं। रेलवे के कंट्रोल ऑफिस में इन हेल्पलाइन नंबर की 24 फोर इंटू सेवन मतलब कि पूरे हफ्ते और सातों दिन मॉनिटरिंग की जा रही है। लॉकडाउन के दौरान लोगों के सवालों की जानकारी दी जा रही है। यात्रियों के प्रश्नों का उत्तर देने के साथ साथ रेलवे भी सतर्क और जागरूकता प्रसार में मदद कर रहा है। लॉकडाउन के दौरान लोगों को किसी भी तरह की जानकारी के लिए परेशानी ना हो, इसका भी पूरी तरह से ख्याल रखा जा रहा है। आप रेलवे से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए 24 घंटे हेल्पलाइन नंबर 138 या फिर 139 पर फ़ोन कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर यात्रियों को 24 घंटे रेल संबंधी विशेष करके रिफंड को लेकर के जानकारी दी जा रही है। वहीं भारतीय रेलवे ट्विटर, ईमेल और और भी कई तरीके से लोगों तक जानकारी पहुंचा रहा है। रेल की हेल्पलाइन नंबर 139 और 138 पर क्षेत्रीय भाषाओं में जानकारी दी जा रही है। यहाँ सबसे ज़्यादा कॉल टिकटों के रिफंड और ट्रेनों के पुनः परिचालन के बारे में आ रहे हैं। लोग यात्री ट्रेन सेवाएं शुरू होने को लेकर सबसे ज़्यादा सवाल पूछ रहे हैं। वहीं लॉकडाउन के दौरान कैंसिल हुए टिकटों के रिफंड को लेकर भी सवाल किए जा रहे हैं। तो अगर आपके भी किसी भी तरह की कोई इंक्वायरी हो तो आप भी 138 या फिर 139 पर कॉल करके रेलवे से अपनी इच्छा अनुसार कोई भी जानकारी पूछ सकते हैं।